प्रिकवरी एजेंट आपको कॉल करके आपको धमका रहा है डरा रहा है आपको कह है कि आज अगर पेमिट नहीं करेंगे तो आपके हम आखें बैठ जाएंगे लीगल एक्षन करेंगे आपका लॉण पूरे कर्तव्य की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है वीडियो को अंतक देखिएगा अंत में मैं आपको एक वो टिप्स बताऊंगा जिसमें आपका लोगन या करेडिट का अमाउंट अगर सेटल्मेंट प्रोसेस में है तो कैसे 10-15% में हो जाएगा मैं हूं अबदुल और आप देख रहे हैं तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में और आज की टॉपिक आप लोगों के लिए रखी है कि अगर लॉन रिकवरी एजेंट आपको कॉल पर धंका रहा है घर आके धंका रहा आरोसी परोसी को आपकी बाते बता रहा है तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों लॉन जो होता है वह लॉन आपको बहुत काम की चीज होती है किसी भी टाइप का लॉन हो आप स्कूर्ड लॉन ले चाहें अंस्कूर्ड लॉन ले अब अंस्कूर्ड लॉन में दो चीज़े होती है या तो बीजनेस लॉन पर credit card credit card credit card आपको बहुत सारे advantage देता है personal loan Loan आपके बहुत काम का होता है personal loan के साथ सथ आप अगर चाहरे तो बिगनेस loan भी लेकिए आप अपना धन्दा भी कर सकते हैं काम धन्दा दोस्तों नौकड़ी सब कर दिया तो दोस्तों आपको MSM लॉन मिल जाता है और MSM मिलों के साथ साथ अगर आप में कारी गर है विश्करमा टाइब का काम करते हैं जैसे घर मोची हैं चाये किसी भी काम करते हैं जो की लेवर के लिए आपको 20 कर्मा सम्मान योजना वाला लॉन दिया जाता है जिसका नाम विकास लॉन है और आप लोगों के लिए 17 तारी को मोदी जी ने चालू किया है वो इसके लावा और तो को आत्मा नीरवर बनाने के लिए मोदी जी का है गुरूप लॉ लेकर कर सकती है तो लॉन आपके लिए बड़ा प्रटक्टिविटी होता है आप उसको लेकर उनों कुछ काम कर सकते हैं इन सब की इन्फर्मेशन के लिए मैंने और वीडियो बना रखिया आप जाके देख सकते पले लिस्ट जो यह दिख रहा है डिसक्रिप्शन में इसका बैंके है जो आपको देते हैं गरोशी नाइनिंग मुवी ट्रेवलर सारे टाइप के करेडिट कार देते हैं समय ड्वांटेज देते हैं आप उन कार्ट को यूज करके अप टू पर संट तक कैस ले सकते हैं आप लोगों को कार्ट के रिवीव के बारे में नहीं मालूम है लिंग रिफें दिसक्राम में लिंक है लेकिन दोस्तों क्या होता है कि हमारे साथ जो Garek रहता है कभी सरकार के बादों के मुकाबले कभी समय एक ऐसा हो जाता विवि परिशानियां आती है तो इसमें क्या होता है कि हम लोग बीना देखे कर्डिट कार्ट को हम लोग अपने हास कर लेते हैं और व्रेट्रप कर συद்क्राइब किन अभर जुक्क है ओराप जांगा तो एस इसे स्टी़ोशन में अगर आप पहले दिनों फसे हैं जैसे टाइप को गया जंगली रम्मी हो गया और सेयर मार्किट इन में लोगों ने बिना सोचे समझे पैसे लगा दियो और फस गये उन पैसों को उन्होंने सेयर मार्किट में दुबादिया फ्रॉड के चक्र में पैसे चले गए तो इन लोगों के लिए बहुत बुरे सिच्वेश कॉल का बहुत वड़ा योगदान होता आप से पैसे लेने के लिए जब आपको पैसे भी देता तो आपको पताने की लॉन देने वाला वी बंदा कोई न कोई एजेंट होता है चाहे बैंक के बाहर मिले चाहे बैंक के अंदर मिले वह आपको लुटा-फटा-फट दिलवा लेने के पास अगर परेशान ही हो जाती तो उनको और हरेस करते हैं क्योंकि पकेट सिस्टम में उनका केश चलता है फॉक्त से लिए सिक्स पकेट और भीच में एन पी हो जाता है यानि कि आप जो पैसा बैंक से लिया है उस पर भ्याद नहीं दे तो बैंक की इनकम बंद हो जाती है तो दोस्तों इस विटिवीन वह आपको पहले तो बहुत प्रैटली बात करते हैं कि सर आपको पैसा देना दे दीजिए और दूसरे मेने में आपस गाली गलोच हो इन सब चीजों पर विस्तार से आप लोगों के लिए वीडियो बना रखा है आप लोग आई बटन में जाकर देख सकते हैं तो दोस्तों अगर रिकवरी वाला आपको घर पे कॉल करता है या आपके रिष्टेदारों को कॉल करता है तो आपको पता नहीं होता कि आप जब भी कोई भी लॉन एप या कोई भी डाउनलोड करते हैं तो आप अपना एक्स अब जो है ना हर लॉन कंपणी के एप हो गये हैं और उन लॉन आपके मादियम से जब आप उनको अपना एकसेस दे देते हैं तो वह पेमेंट ना करने पर आपके एकसेस के जीतने भी नमबर पर उनको कॉल करके आपकी बातें बताते हैं जो की सरासर गलत होती है तो दोस् है आप चाहें तो उनके खिलाफ लेकर उनको अंदर भी करवा सकते हैं जी या दोस्तों बिल्कुल अगर रिकवरी वाला कोई बंदा आपके घर आ गया है गाली गलोच कर रहा है फोन पर गाली देके धमका के फिर आपके घर पे आके सीना चोड़ी करके आपसे पैसे मांग आपके उनको उनको सारी चीजों की अबस को सब्सक्राइब करना है और कस्टमर की अगर प्रॉब्लम में तो सोलुशन कैसे देना है और कस्टमर से कैसे बाते कर नहीं है लेकिन ये लोग सारे नियम कानून को ताक पे रखके रिकबरी करते हैं रिकबरी वो इसलिए तगड़ी वाली करते हैं कि उनको दोस्तों 15-20% का कमिशन मिलता है इसलिए उपनी जीरी जान लगाके सारे नियम कानून को दखता बता के वो लोग रिकबरी करते हैं तो दोस्तो आपकी बातों को किसी को शेड नहीं कर सकते प्राइवेसी एक्ट के अंतरगत और अगर वह ऐसा कर रहे हैं तो आप उनके खिलाप प्राइवेसी एक्ट के अतरगत आप उनके ऊपर भी एक्षन ले सकते हैं दोस्तों इसमें भारति है रिजर बैंक आफ इंडिया ने आई वी इसके माध्यम से बैंक और आपके बीच एक रेगुलेशन होता है यहां अत्यांत महतपूर ने की बैंक यह सुनक्षित करें कि ग्रहां के सभी बैंकिंग रिकॉर्ड सुनक्षित हैं और गहां की सामेती से किसी अन्या पार्टी या संगटन को उपलब्द नहीं है बैंकिंग कंपणी अधिनियम 1970 की धारा 13 विसे सुरुप से उनसे पिक्षा करती है कि बैंकर के बीच परचलित पर्थाओं और उप्योगों का कानून द्वारा अन्यथा अफेक्षित को छोर कर निरक्षन करें और विसे सुरुप से मामलों से संभित किसी भी जानकारी का कुलासा ना करें घटकों की उन परस्तितियों को छोड़ कर जिनमें वे कानून या प्रथाओं के उप्योग के अनुसार या उनके लिए ऐसी जानकारी परकट करना उचित है जैसा की कानून कहता है ऐसी परस्तिया होती है जहां किसी के खाते के बीबिन तक पहुंचने के परभारदान होती है तुछ का दोस्तों कानून दुवारा अवस्तियान काड़ी पहुश्ण करेंक अपने ग्रहां के खाते से संबधी जानकारी का खुलासा करने के लिए दैदद्र के तहतें जब कानून के उनुसार ऐसा करने की विशेश अवसकता होती है दोस्तों आप समझे रोगी कि अगर बैंक और आपके बीटमीन अगर बातचित हुई है आपने अनुबंद करके उससे कोई भी प्रड़क्ट लिया है तो अनुबंद में ये साफ लिखा होता है भारतिये कंपनी कानून के अंदरगत कि वह आपक की एक्टिविटी देश के लिए खतरनाक है और आपकी इंफिर्मेशन सरकार को चाहिए जो की बहुत जरूरी है तो वह पुलीस के माध्यम से आपकी जानकारी को वह बता सकती है लेकिन यहां पर क्या होता है आपकी बात तो एक क्रेडिट कार्ट का छोटा सा एजेंट जो की बिल्कुल गलत है जियां दोस्तों बिल्कुल गलत है और खाते की गोपनियता बनाए रखना यह बैंक की बाध्यता है यानि कि उसको चीजों को डिस्क्रोज नहीं करना है यह बहुत बड़ी बात होती है जो की बैंक को मानना चाहिए लेकिन एजेंट के माध्यम से वह गए नहीं तो हमारा एजेंट नहीं ता हाथ उठा लेते हैं लेकिन आप खुल पुल पुरूब थे ao अगर आप जमा कर लेंगे अगर आप रिकवरी ऑजन्ट के खिलाफ के घिलाथ is और ना एक सकते हैं पर बैंक और पर आपने गलतियू को मानने के लिए दोस्तों आएकर अधिनियों 1961 के तहट धारा 131 के अनुसार किसी भी प्रस्ताप सहीद किसी भी व्यक्ति की उपस्तिती को लागू करने के लिए आएकर अधिकारियों के पास ही वह सक्ति है जो नागडिक परकिरिया सहिंता 1908 के तहट एक नियाले में नहीत है बैंकिंग कंपनी या उसके किसी प्रस्ताप को ऐसे बिंडियों मामलों में संबंद में जानकारी परस्तूत करने के लिए जो आएकर अधिकारियों की रह में अधिनियम के तहट किसी भी कारवाई के लिए उपयोगी या प्रसंगी है इस परकार आएकर अधिकारी बैंक के ग ने उन्हें ब्याच का भुकतान किया जिसके उनके द्वारा भुकतान गई यानि के आयकर विभागी बैंक से उस कस्टमर की जानकारी ले सकता है जो कि कहीं न कहीं आयकर विभाग को लगता है कि यह लेंदिन कर रहा है वो गलत है तो दोस्तों यहां पर आयकर विभाग को अ शोटियां की पास कहा करता है तो दोस्तों आप एक सजक गरहाक वनिये और इन सारी जानकारियों को रखके आप चाहें तो बैंक और बैंक के रिकमरी एजेंट की लंका उन लोगों को ही बैंक वाले कॉल करते हैं लेकिन बड़े बड़े लोग बड़े जो लोग होते बड़े-बड़े मालिक मिलोगे मालिक होगे नेता गन होगे बड़े-बड़े लोगों को क्यों नहीं को रिकबरी एजेंट परिशान करता है क्यों नहीं कोई बैंक वाला घर जाके उसके बैठता है उसका कारण दोस्तों उसको पता है कि अगर ये लोग मेरे पर लीगल एक्षन लेंगे तो मेरा बैंक बंद हो सकता है लेसंस निरस्त हो सकता है तो दोस्तों अपने आपको जागरुक बनिए जागरुक ग्रहक बनिए अपने अधिकारों को जाने और अ ये सब गलत होता है और गलत के खिलाब सरकार आपके साथ है तो दोस्तों नियम कानून तो बहुत सारे हैं आप इंदियम कानूनों को अराम-राम से पल सकते हैं तीकर ना बेंक की जाठे जमारासी का विभरत रह शारी चीज़े बैंकिंग लोग के अनुरूप है और दोस्तो रूल लेगुलेशन इतने हैं कि आप परते-परते परेशान हो जाएंगे लेकिन आप इनको अराम-राम से पढ़ लीजिए ये सारी चीजे जो आपके सामने डिस्प्लेय पे चल रही है इससे आपको बहुत फाइदा मिलने वाला है बैंकर अपने गरहां के खाते जो से इंटरस्ट कोई फाइदा होगा सरकार को तो आपके बारे में बैंक इंफर्मेशन दे सकता है लेकिन यह रूल बिल्कुर नहीं है कि आपके खिलाफ आपके दली महले वाले को बीना बताए आपकी इमेज को गलत बताए और वह बज़क कुछ भी हो सकता है लेकिन बिष्वास करने का उर्चित कारन है कि अपराध हुआ हो बैंक के पास मौजूद। जानकाली से अपराध को पकर जा सकता है तब भैंक कर को खुलासा करना जरूरी हो जाता है लेकिन आप कोन से अपराध कर दिया आपने करेडिट्स काम पर समय पेमेंत यह हो पा रहा है तो आप बहुत भरे अपराधी तो नहीं हुए यह तो एक सिविल का मैटर है जिसमें सरकार चाहे बैंक चाहे और आप चाहें तो सेटलमेंट करके आप अपनी परिशानी को खतम कर सकते हैं लेकिन रिकबरी एजन्ट जो इस बिटमीन होते हैं वही अपना कमिशन कमाने के लिए आपको ध्रेट कॉल के दुवारा यह बोलते हैं कि हम आपके घर पे आ रहे हैं अगर आज पैसे नही करती वीडियो में सामिल है यानि के कस्टमर को ऐसी अक्टिविटी कर रहा है जिससे देश को दंगा फसाद होने का डर है यानि कि वह ट्रेडर फंडिंग कर रहा है तो भी बैंक सरकार पुलीस को बता सकता है आपके बारे में इन्फॉरमेशन तो क्या आभी क्रेडिट का या लॉन लेके ट्रेडिंग फंडिंग में इन्वेस्मेंट कर रहे हैं ऐसा तो नहीं होगा एक तो जन्रल कस्टमर है जिन्दगी में जब तक जॉब थी तो आखुष थे क्लाइंट से बात करना होता उसकी परिशानिकों सुनके बैंकों के सामने समख्च रहना पड़ता है लेकिन हिए तो उल्ओत है वह आप से गाली गलोज अबको परिशान करते हैं तो दोस्तों यह सारी चीज़ें सअसे जीटे की खिलाफ है यहां सरकार की नुक्षान के लिए बैंकर पर मुकदमा कर सकता है यदि गना को भोतिक छती हुई हो तो प्रयापतरासी का दावा कर सकता है किसी भी जानकारी के अनुष्चीत परकेटी करें बैंक दो रहा के बारे में अतिधिक पर्तिकुल राय के जाने के पर इनाम सबुरूप ऐसी छती ह सकती है तीसरे पक्ष के नियम कानून है कि अगर ने आपकी इजद बठाया आपके परती उन्होंने कोई यह भावना से लोगों को बाताया यह तो आप सकते हैं और बैंके उपर भी लिगल एक्षन ले सकते हैं और थर्ट पार्टी वाले एजेंट पर भी आप लेकर उनकी लंका लगा सकते हैं दोस्तों आप अगर चाहें तो इन सब अबरी एजेंट की वज़े से तो दोस्तों इनके खिलाफ लीगल एक्षन लेना आपका अधिकार है और आप कानूनी रूप से इनके खिलाफ एक्षन लेके आप अपने चीजों को सेटलमेंट भी कर सकते हैं और मानहानी का दावा करके इनकी जॉब भी ले सकते हैं और बैंक के प्रोसेस में जाके सेटलमेंट कर लिजिए अगर फिर भी उस प्रोसेस में यह लोग आपको ड़नारे धंका रहे हैं तो आप लीगल लेक्षन लेकर उनकी लंका लगवास आसा करता है वीडियो में जो मैंने आपको बताई कि रिकभरी एजेंट अगर आपके घर पे बै और तेरे में दम है तो यह करके दिखा तो दोस्तों चैनल पर नहीं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब बटन दवा के जाएगा कि हमारी वीडियो सबसे पहले आए फेस्बुक पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो फोलो करना नहीं भूलिएगा वीडियो को लाइक क में है नहीं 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 से यू